आज की वीडियो में हम एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि एलर्जी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है और ये एक ओटीसी मेडिसिन है, means over the counter medicine है जो कि आपको मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। तो हम जानेंगे इसके क्या क्या यूजेस हैं और इसकी सेफ डोज क्या रहती है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Cetrizine Tablet के बारे में, जो कि एक एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है और ये एलर्जी को कम करने के लिए यूज़ की जाती है और आपको ये कई सारे ब्रांड नेम से मिल जाती है, जैसे कि सिट्रिन, सिटसिप, एलरसेट, जिरटेक एंड इंसेट। तो ये सभी कॉमन ब्रांड नेम है जिस नाम से आपको ये मेडिकल पर आसानी से मिल जाती है। तो पहले हम यह जान लेते हैं कि ये मेडिसिन किस किस कंडीशन में यूज़ की जाती है। तो नंबर वन है एलर्जिक राइनाइटिस। तो इसमें क्या होता है, इसमें हमारी नाक एवं आँख से पानी आ सकता है और वहाँ पर खुजली भी होती है और साथ में हमें छींकें भी आ सकती है। तो ऐसी कंडीशन में हम इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अर्टिकारिया या फिर हाइप्स। तो इसमें क्या होता है, हमें किसी खाने से या फिर किसी भी चीज़ से एलर्जी हो जाती है जिससे हमारी त्वचा पर खुजली हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन में भी ये यूज़ की जाती है। इसके बाद है इंसेक्ट बाइट। यदि हमें कोई कीड़ा मकोड़ा काट लेता है तो उस जगह पर एलर्जी हो जाती है, तो उस एलर्जी को दूर करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। और लास्ट यहाँ पर सीजनल एलर्जी। तो कई बार मौसम चेंज हो जाने से हमें जुकाम हो जाता है या फिर हमें छींकें आने लगती है, तो ऐसी कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा बहुत प्रकार की एलर्जी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सभी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो कि कभी ना कभी किसी को हो ही जाती है, तो इसलिए इस टैबलेट का यूज़ बहुत ज़्यादा किया जाता है। साथ में हम इसकी डोज के बारे में भी जान लेते हैं, यानी कि इसे कितने एमजी में यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे हमने इसे तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, एक बच्चों में और एक बड़ों में। तो बच्चों में भी दो कैटेगरी होती है, एक छोटे बच्चे जो कि छः महीने से लेकर पाँच साल के होते हैं, तो उसमें इसकी ढाई एमजी की डोज यूज़ की जाती है जो कि दिन में एक बार देनी होती है। और पाँच साल से लेकर ग्यारह साल के बच्चों में इसकी पाँच एमजी की डोज यूज़ की जाती है, जबकि बड़े लोगों में इसकी दस एमजी की डोज यूज़ की जाती है जो कि दिन में एक बार लेनी होती है। और बाकी पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग इसकी डोज डिसाइड की जाती है। अब हम इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। तो इसके चार कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं, जिसमें पहला है ड्रोसिनेस, यानी कि हमें इसे लेने से हल्की हल्की नींद आने लगती है। तो हमें कोशिश करना चाहिए कि इसे रात को सोते समय लेना चाहिए और इसे लेने के बाद हमें कोई भी हैवी मशीनरी काम नहीं करना चाहिए और साथ में ड्राइविंग भी नहीं करनी चाहिए। इसका दूसरा साइड इफेक्ट है ड्राई माउथ, यानी कि इसे लेने से आपका मुंह भी सूख सकता है। इसके अलावा हेडेक, यानी कि आपके सिर में भी दर्द हो सकता है और कॉन्स्टिपेशन, यानी कि आपको कब्ज भी हो सकता है। इसलिए आपको इसे ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए और आपको इसे सही मात्रा में ही इस्तेमाल करना चाहिए। साथ में हम इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के बारे में भी जान लेते हैं, यानी कि किन लोगों को ये यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो नंबर वन, जो छः महीने से कम के बच्चे होते हैं तो उन्हें ये मेडिसिन नहीं देनी चाहिए। Number two, breast feeding women, यानी कि ऐसी महिलाएं जो कि बच्चों को दूध पिलाती हैं तो उन्हें भी इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। And number three, allergy to H one receptor antihistamine, यानी कि ऐसे लोग जिन्हें एंटी हिस्टामिन से एलर्जी रहती है तो उन्हें भी इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। तो आज की वीडियो में हमने सिट्रिजिन मेडिसिन के बारे में जान लिया है। आगे आप किस मेडिसिन पर वीडियो चाहते हैं तो आप उसे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you very much.